Welcome back to working thoughts. आज इस सेशन में reasoning के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देखेंगे जो आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए हेल्पफुल होंगे। आज इस सेशन में जनरली प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो SSC MTS के पूछे गए हैं और जो CGL में पूछे गए हैं, खास करके कोडिंग डिकोडिंग का, सभी क्वेश्चंस कोडिंग डिकोडिंग का है, तो कोडिंग डिकोडिंग का प्रैक्टिस सेशन आ जाए, ठीक है। तो पहला है कि डोंकी का कोड अट्ठासी है तो स्पैरो का कोड 79 है, तो पिजन का कोड क्या, क्या होगा, ठीक है। तो देखिए जैसे यहाँ पर क्या है, डोंकी है, तो पहले डोंकी लिखिए। अब चूंकि डोंकी का कोड कितना है, अट्ठासी है, ठीक है। तो यहाँ पर वर्ड नंबर लेटर दिया गया और लेटर का कोड नंबर में दिया गया। ये कैसे, ये इस प्रकार इसका जो पोजिशनल वैल्यू होता है तो चौथे नंबर पे जो होता है, जैसे ए जो है एक नंबर पे आता है, बी दो नंबर पे आता है, डी चार नंबर पे, ओ जो है पंद्रह नंबर पे आता है, एन कितना आएगा चौदह नंबर पे आएगा, के हो गया ग्यारह नंबर पे, वाई ई कितना हो गया पाँच नंबर पे, ठीक है। और वाई जो होगा ये कितने नंबर पे होगा, पच्चीस नंबर पे। इन सभी को ऐड करेंगे तो क्या अट्ठासी आएगा क्या? नहीं आएगा, बिल्कुल नहीं आएगा। अब अगर ऐड कीजिएगा तो अट्ठासी नहीं आएगा, देख लीजिए आप। तो पंद्रह, ये पाँच और चार नौ, नौ चार तेरह, चौदह, पाँच उन्नीस और पाँच, उन्नीस और पाँच चौबीस के चार, हाथ में रहा दो, दो और दो चार, पाँच छः सात, देखिए चौहत्तर आ रहा है, सेवन एटी एट तो नहीं आया, ठीक है। अब हो सकता है कि इसका जो रिवर्स है यानी डी का जो अपोजिट लेटर है वो आएगा। तो डी का अपोजिट लेटर कैसे निकालेंगे, अपोजिट लेटर कौन सा होता है, जैसे ए, ए अगर पहले नंबर से है तो पीछे ए जो है स्टार्ट होके जो है कहाँ तक खत्म होता है, देखिए एम में खत्म होगा। छब, टोटल जो है छब्बीस लेटर है, तेरह ले, तेरह तेरह लेटर को बनाइए। ए जो है ए से एम तक तेरह, फिर यहाँ से एन से जो है कितना तक जाएगा, जेड तक जाएगा, ठीक है। तो ये अपोजिट लेटर हो गया एम और एन, ए और जेड भी अपोजिट लेटर होगा। जैसे यहाँ बी होगा तो जेड के पहले क्या होगा, वाई होगा, ठीक है। तो ये अपोजिट लेटर हो गया। जैसे ए का पोजीशन एक नंबर पे होता है, जेड छब्बीस नंबर पे होता है, बी कितना होता है दो नंबर पे होगा और वाई जो है पच्चीसवां नंबर पे होगा। अब देखिए जो लेटर है उसका अपोजिट लेटर का सभी का सम कितना होगा, सत्ताईस होगा, पच्चीस दो सत्ताईस। इधर भी देखिए ये तेरह नंबर पे होगा और एन चौदह नंबर पे सत्ताईस। तो डायरेक्टली अगर कोई लेटर है और उसका कोई अपोजिट लेटर निकालना है तो हम क्या करेंगे, उसके पोजिशनल वैल्यू को 27 से माइनस कर देंगे। तो इसी तरह इसका अपोजिट भी निकालिए। डी का अपोजिट लेटर कैसे निकालेंगे, 27 माइनस फोर, तो ये कितना हो गया, 23 हो गया। फिर ये कितना हो गया, 12 हो गया। ये कितना हो जाएगा, 27 से माइनस, या दोनों को सम करने पर 27 आ जाए, एक ही बात। अब यहाँ 13 देंगे तो 27 आएगा, यहाँ 11 है तो कितना देंगे यहाँ पर, यहाँ पर 16 देंगे तो 27 आएगा। यानी कि के का अपोजिट वैल्यू क्या होगा, ठीक है, ये सिर्फ नंबर लिख रहे हैं वैल्यू के लिए। तो ये 27 हो गया, ई का 5 हो गया, तो कैसे होगा, यहाँ 22 देंगे तो 27 होगा, ठीक है। यानी कि डी का जो होगा ये डब्लू होगा, 23 नंबर पे डब्लू आता है। तो सिर्फ अपोजिट लेटर का जो है हम पोजीशंस को लिख रहे हैं, ठीक है, ये अपोजिट लेटर का जो है पोजीशंस को लिख लिया। 25 है तो यहाँ कितना होगा, 2 होगा। अब इसको सम कीजिए, ठीक है। अब क्या कीजिए कि इसको सम कीजिएगा, ये अपोजिट लेट पोजीशन हो गया। अब इसको सम कीजिएगा क्या है, तीन दो पाँच, तीन आठ, छः चौदह, दो सोलह, दो अठारह के आठ, हाथ में रहा एक, ठीक है, दो एक तीन, एक चार, पाँच, छः दो आठ। देखिए तो ये क्या हो रहा है, अपोजिट लेटर, ठीक है। अब जो अपोजिट लेटर का उसका पोजीशन वैल्यू का सम है। तो इसी तरह देखते हैं स्पैरो का क्या होगा। जैसे यहाँ पर स्पैरो है, ठीक है, स्पैरो है, तो स्पैरो में 19 नंबर पे कौन आता है, एस आता है। पी कितना 16 नंबर पे, ए कितना 1 नंबर पे, 18 नंबर पे आर, 18 नंबर पे आर, और ओ कितना 15 नंबर है, 23 नंबर पे डब्लू, ठीक है। अब इसका क्या निकालेंगे, अपोजिट निकालेंगे, तो कितना देंगे, 27 होना चाहिए, तो उन्नीस आठ प्लस आठ सत्ताईस हो गया, यहाँ कितना 11 हो गया, ये कितना हो गया 26 हो गया, ये 9 और 9, ये 12 और ये हो गया 4। जब इसको हम सम करते हैं, जब इसको सम करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, 79 आएगा, ठीक है। तो समझ में आ गया। तो यहाँ पर कॉन्सेप्ट क्या है, जो अपोजिट रिवर्स लेटर्स है इन सभी लेटर का, उसका जो सम होगा वो इसका नंबर होगा, ठीक है, ये नंबर जो है उसका सम है। तो सेम बेसिस पर अब हम क्या करेंगे कि इसका निकालेंगे पीजन का, P E G I O N. तो ये कितना पे हो गया, देखिए पीजन कितना पे हो गया, ये हो गया 16 नंबर पे पी हो गया, 5 नंबर पे ये हो गया, जी कितना हो गया 7 नंबर पे, 9 नंबर पे आई, 15 नंबर में ओ और 14 नंबर में क्या हो गया एन। इसका रिवर्स निक-, अपोजिट निकालेंगे, ठीक है। तो 27 होना चाहिए सम, तो ये कितना यहाँ कितना देंगे, 12 देंगे तो 27 होगा, सॉरी यहाँ 12 नहीं, यहाँ 11 देंगे तो 27 होगा, ठीक है।
ग्यारह दिए तो सत्ताईस होगा, यहाँ पर कितना? बाईस दिए, ठीक है, पाँच और बाईस सत्ताईस, यहाँ पर कितना हो गया? बीस दिए, यहाँ कितना देंगे? अट्ठारह देंगे, यहाँ कितना देंगे? बारह देंगे, और यहाँ कितना देंगे? तेरह देंगे। देखिए इन दोनों का सत्ताईस, इन दोनों का सम सत्ताईस, अट्ठारह नौ सत्ताईस, बीस और सत्ताईस, बाईस और पाँच सत्ताईस, सोलह और ग्यारह हो गया सत्ताईस। इसको देखिए सम कीजिए, दो प्लस एक तीन, तीन आठ तीन ग्यारह, ग्यारह और दो कितना हो गया? तेरह, तेरह तीन सोलह का छः, हाथ में रहा एक, एक एक दो, एक तीन, एक चार, ठीक है, चार दो छः, छः दो आठ प्लस एक कितना हो गया? नौ, तो यहाँ कितना हो गया? नाइन्टी सिक्स। तो देखिए ninety six option number B is the correct answer, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, कैपेसिटी is coded as eighty one, ठीक है, कैपेसिटी को 81 में कोड किया गया है, वॉल्यूम को 91 में कोड किया गया है, तो सेम कॉन्सेप्ट के साथ अमाउंट का कोड क्या होगा। यहाँ पर क्या है? कैपेसिटी है, तो यहाँ भी वर्ड को जो है नंबर में कन्वर्ट किया गया है, कैपेसिटी। तो ये जो आता है सी कितने? तीन नंबर पे आता है, एक नंबर पे ये, सोलह नंबर पे पी, ए कितना? एक नंबर पे, तीन नंबर पे सी हो गया, नौ नंबर पे आई हो गया, टी कितना हो गया? बीस नंबर पे, और ये हो गया कितना हो गया? पच्चीस नंबर पे। अब इसको सम करना है, ठीक है, जीरो थ्री हो गया, फिर जीरो वन हो गया, फिर सोलह हो गया, फिर क्या हो गया? एक हो गया, जीरो वन लिखेंगे, फिर जीरो थ्री लिखेंगे, फिर जीरो नाइन हो गया, फिर ट्वेंटी हो गया, फिर ट्वेंटी फाइव हो गया। इसको सम कीजिए, तीन प्लस एक चार, छः चार दस और एक ग्यारह, तीन चौदह, नौ तेईस, तेईस पाँच अट्ठाईस के आठ, हाथ मेरा कितना हो गया? दो, दो प्लस एक तीन, तीन और इधर हो गया चार, अठहत्तर हो गया। ये कितना हो गया? इसका सम कितना हो गया? अठहत्तर हो गया। अठहत्तर ये लेकिन है कितना? इक्यासी है। तो अठहत्तर में हम क्या करेंगे कि तीन हम ऐड कर देते हैं और ठीक है, तीन ऐड करेंगे तो कितना बन जाएगा? इक्यासी बन जाएगा। सिमिलर जो है वॉल्यूम को भी करेंगे, V O L U M E, तो ये वी कितना हो गया? बाईस नंबर पे हो गया, ओ हो गया कितना? पंद्रह नंबर पे, एल हो गया बारह नंबर पे, यू हो गया इक्कीस नंबर पे, तेरह नंबर पर एम और पाँच नंबर पे ये हो गया, ठीक है। जब इसको सम करते हैं तो कितना होगा? पाँच प्लस दो हो गया सात, सात और दो हो गया नौ, नौ प्लस एक दस, दस तीन तेरह और पाँच अट्ठारह के आठ, हाथ मेरा एक, एक प्लस एक हो गया दो, दो और दो कितना हो गया, चार, पाँच, छ, दो, आठ, अट्ठासी हो गया। और अट्ठासी में अगर हम तीन ऐड करते हैं तो कितना हो गया, इक्यानवे हो गया। तो देखिए दोनों का कॉन्सेप्ट सही हो गया ना, वॉल्यूम का भी इक्यानवे कोड, यहाँ भी इक्यानवे हो गया। तो सेम जो होगा अमाउंट के साथ भी हम लगाएंगे, amount A M O U N T. तो ये कितना हो गया, पहला ये हो गया तेरह नंबर पे, यू कितना ओ है ये, ठीक है, तो ये हो गया पंद्रह नंबर पे, यू कितना इक्कीस नंबर पे, चौदह नंबर पे एन, टी हो गया बीस नंबर पे, ठीक। जब इसको सम करते हैं तो कितना हो जाएगा, तीन प्लस एक चार, पाँच चार नौ, नौ एक दस, चार चौदह के चार, हाथ में रहा एक, ठीक है। और यहाँ से भी अगर हम करना चाहें, ये तो यूनिट डिजिट निकल गया, अब इसमें तीन ऐड करेंगे तो सेवन हो जाएगा, तो एट्टी सेवन इसका करेक्ट आंसर होगा। अब इसको कंप्लीट कीजिए, एक कैरी था तो दो प्लस एक तीन, एक चार, चार दो छः, सात आठ, तो एट्टी फोर हो गया। एट्टी फोर में हम थ्री ऐड करेंगे तो क्या हो जाएगा, एट्टी सेवन, ठीक है। तो ये हो गया option number B correct answer हो गया। नेक्स्ट देखते हैं, in a code language good luck is written as this one, how fortune is written in the same language. तो गुड लक को क्या लिखा गया है, जैसे गुड लक लिखिए, good luck L U C K, और इसको क्या लिखा गया है, एम है, फिर क्या है, ई है, फिर क्या है, डब्ल्यू है, फिर क्या है, एन है, फिर क्या है, एफ है, फिर क्या है, क्यू है, क्यू है, फिर आई है, ठीक है। तो यहाँ से देखिए, देखिए अगर आप करते हैं यहाँ पर कि जी में अगर दो आगे चले जाते हैं तो क्या हो जाएगा, जी में अगर दो आगे चले जाते हैं तो जी के बाद आई, फिर ओ में क्या करते हैं आप, फिर से दो आगे चला जाता है तो पंद्रह दो सत्रह, फिर ये हो गया कितना, ये हो गया ओ के बाद दो आगे चले जाएगा इधर तो क्यू हो गया, फिर डी, डी से अगर दो आगे चला जाएगा तो कितना हो जाएगा, डी से एफ हो गया, ठीक है, डी से एफ, एल के बाद दो आगे चला जाएगा तो एल के बाद क्या हो जाएगा, एम और एन, यू के बाद यू वी डब्ल्यू, तो इधर भी हो गया दो आगे चला गया यू वी डब्ल्यू, फिर सी के बाद जो है दो आगे चला गया, एम के बाद जो है के से दो आगे चला गया, ठीक है, यानी कि ये क्रॉस करके होगा और इसमें सभी में क्या हो जाएगा, प्लस टू हो जाएगा।
ठीक है, तो आप ऐसे भी इसको कर सकते हैं, इसको जो है जस्ट रिवर्स कर दीजिए और फिर ऐड कर दीजिए। ठीक है, इस तरह भी कर सकते हैं। जैसे फॉर्चून है, ठीक है, फॉर्चून है। अब फॉर्चून को क्या कीजिए, आप इधर से लिख लीजिए, ई लिखिए, फिर एन लिखिए, यू लिखिए, टी लिखिए, आर लिखिए, ओ और एफ लिखिए, एक ही बात है। गुड लक को भी आप इधर से लिख के सब में दो ऐड कीजिए। अब जो है इन सभी में क्या करेंगे हम, प्लस टू कर देंगे। प्लस टू करने के बाद ई के बाद प्लस टू कर देंगे तो कितना होगा, ई के बाद एफ और जी हो जाएगा। एन के बाद क्या होगा, चौदह नंबर पे एन होता है और दो ऐड कर दिए तो सोलह, तो पी होगा। यू के बाद क्या होगा, इक्कीस दो तेईस हो जाएगा, डब्लू हो जाएगा। फिर टी के बाद दो हो जाएगा तो कितना हो जाएगा, वी हो जाएगा। आर के बाद दो हो जाएगा तो टी हो जाएगा। ओ के बाद दो हो जाएगा तो क्यू हो जाएगा। एफ के बाद दो हो जाएगा तो कितना हो जाएगा, एच हो जाएगा। तो कहाँ पर है, G P W V T Q और एच, ये वाला है। आप इसमें अगर पूरा कंप्लीट नहीं भी कीजिएगा तो समझ में आएगा। जैसे स्टार्टिंग में जी है तो ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा। अब इसको कंप्लीट करके देख सकते हैं। ठीक है, तो ये जो है एमटीएस में पूछा गया क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। In a code language aeroplane is written as this one, how will chopper will be written in the same language. ठीक है, तो एरोप्लेन है, aeroplane P L A N E, और इसका जो लिखा गया है इसके नीचे लिखा गया है सी, फिर इसके नीचे लिखा गया है सी, फिर इसके टी, फिर यहाँ पर देखिए एम, फिर आर हो गया, फिर जे हो गया, फिर सी हो गया, एल हो गया, और ये क्या हो गया, जी हो गया। तो इसमें आप देख सकते हैं कि क्या कुछ ऐसा दिख रहा है जिससे हम रिलेशन बना सकें दोनों के बीच। देखिए इसमें क्या रिलेशन दिख रहा है, अगर आप ध्यान से देखिएगा तो इन सभी जो लेटर दिया है इसी के आसपास में जो ये लेटर नया वाला है, ए में अगर हम दो जोड़ते हैं तो क्या आता है, प्लस टू आता है। इसमें अगर माइनस दो चले जाते हैं तो क्या आ जाएगा, सी आएगा। आर में फिर अगर प्लस टू करते हैं तो क्या आएगा, टी आएगा। फिर माइनस टू करते हैं तो एम आएगा। फिर पी प्लस टू हो गया अट्ठारह, एल माइनस टू, जे ये हो गया प्लस टू, ये हो गया कितना माइनस टू, फिर हो गया कितना प्लस टू। तो अल्टरनेट हम प्लस से स्टार्ट करते हैं, plus two minus two, plus two minus two. तो यहाँ भी इसी तरह चॉपर को लिखेंगे C H O पी पी ई और आर, ठीक है। तो इसमें क्या करेंगे, देखिए तो क्या करते हैं, इसमें पहले प्लस से स्टार्ट करेंगे फिर माइनस से। तो इसमें हम करते हैं एक तो प्लस टू हो गया, फिर माइनस टू हो गया, प्लस टू हो गया, माइनस टू हो गया, प्लस टू हो गया, फिर माइनस टू हो गया, प्लस प्लस टू हो गया। सी से दो अगर आगे बढ़ जाते हैं तो कितना होगा, ई होगा। एच आठ माइनस दो हो गया छः, एच आठवां नंबर पे आता है, आठ में अगर दो पीछे चले जाएंगे तो छः, छः किसका होता है, एफ का होता है। ओ के अगर दो आगे चलाएंगे तो ओ के पी और पी के बाद क्या हो जाएगा, क्यू, तो क्यू हो जाएगा। तो इतना सभी आंसर मेरा मिल सकता है। E F Q, E F Q यहाँ है, लेकिन यहाँ पर क्या है, ई जे क्यू है, ये नहीं होगा, ये तो होगा ही नहीं क्योंकि ए से स्टार्ट है। इन दोनों में पेंच फंसेगा। तो उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, पी के बाद दो माइनस चले जाएं, पीछे चले जाएंगे तो कितना होगा, चौदह होगा, यानी कि एन होगा। तो ये भी अब क्या हो जाएगा, कैंसिल हो गया। ऑप्शन नंबर सी मेरा करेक्ट आंसर हो गया। तो ऐसे देखिए सोलह और दो अट्ठारह, ई का होता है पाँच, पाँच माइनस दो हो गया तीन, तीन किसका होगा, सी का होगा, और आर में प्लस दो गया तो टी हो जाएगा, अट्ठारह आर का पोजीशन और प्लस दो बीस यानी कि टी, आर के दो आगे क्या होगा, टी होगा। तो option number C correct answer होगा, ठीक है। अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो आप एक बार लाइक जरूर कीजिए वीडियो को। अगर किसी तरह का प्रॉब्लम है तो कमेंट जरूर करिए। In a certain code language and is written as this one and nor को जो है ये लिखा गया है P M Q T, but का हमको लिखना है क्या होगा। ये jssc CGL 2021 में पूछा गया क्वेश्चन है, ठीक है। तो एंड को क्या लिखा गया है, सी, और इसको जो है एक साथ एल पी लिखा गया है और ये हो गया एफ। तो आप देखिए ए को सी करने के लिए क्या करना होगा, प्लस दो करना होगा, डी को एफ बनाने के लिए प्लस दो करना होगा, और एन देखिए एन जो है, एन जो है ये एल और पी के एग्जैक्टली बीच में आता है, एग्जैक्टली बीच में आता है। जैसे एल हो गया, एल के बाद क्या हो गया, L M N P, L M N O, ठीक है, ओ के बाद पी आता है।
पी आता है, ठीक है। यानी कि ये अगर ये पूरा सम होगा एग्जैक्टली बीच में होगा तो उसका एवरेज होगा, ठीक है। तो आप क्या कीजिए, ऐसे भी कर सकते हैं एग्जैक्टली बीच में, या फिर अगर नंबर के थ्रू करना चाहते हैं तो ये कितने नंबर पे आता है, बारह नंबर पे, और ये कितने नंबर पे आता है, सोलह नंबर पे। आप जो है एक मैथमेटिक्स में रूल एवरेज निकालने का कि फर्स्ट संख्या और लास्ट संख्या को ऐड कीजिए और डिवाइड बाय टू कर दीजिएगा तो आपको एग्जैक्ट बीच वाला आ जाएगा। तो 12 प्लस 16 को दो से अगर कीजिएगा तो ये हो गया 28, 28 को दो से कीजिएगा 14, 14 का किसका होता है, एन का होता है, तो यही एम है या फिर ऐसे एग्जैक्टली बीच में। अब देखिए नॉर का लिखिए एन ओ आर, इसमें अगर दो ऐड करते हैं तो कितना हो जाएगा, पी हो जाएगा, और इसमें अगर दो ऐड करते हैं तो कितना हो जाएगा, टी हो जाएगा। और ओ में ओ अगर कितना है, देखिए यहाँ पर कितना एम और क्यू है, एम और क्यू है, एम और क्यू को जो है ऐड कीजिए या एम से लेके क्यू कीजिए तो एम का हो गया कितना, ये भी ऐड करके देखते हैं, तेरह प्लस सत्रह तो ये कितना हो गया तीस, तीस को दो से डिवाइड कीजिए तो हो गया पंद्रह, पंद्रह ओ का होता है, यही दिया गया है, ठीक है। पंद्रह जो है ओ का दिया गया, या डायरेक्टली एम से लेके क्यू तक लिखिए और एग्जैक्टली बीच में ओ मिलेगा, ठीक है। तो एवरेज हो गया, ये समझ में आ गया। तो इसी तरह बट का कोड क्या हो जाएगा, बट का लिखेंगे तो क्या होगा, देखिए ये हो गया बी, ये हो गया यू और ये क्या हो गया टी हो गया, ठीक है। तो हमको जो है इससे इसका लाना है, तो हमको तो पता है यहाँ प्लस टू किए और यहाँ पर भी प्लस टू किए, तो b प्लस टू कितना हो गया डी हो गया, और t प्लस टू कितना हो गया वी हो गया। टी से अगर दो आगे जाएंगे तो वी होगा और ये डी होगा, तो इससे तो आंसर मिल गया, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, क्योंकि डी और यू है, टी और वी है, डायरेक्टली हमको आंसर ये मिला, ठीक है। एस और डब्ल्यू, अब एस और डब्ल्यू कैसे आएगा, इन दोनों का एवरेज अगर निकालेंगे तो हमको ये आ जाएगा, ठीक है। देखिए यू आना चाहिए, ये नहीं दिया गया, यू दिया गया है, यू दिया गया है, यू का कितना होता है, मान लीजिए यहाँ पर क्या है, कुछ नहीं पता है, दो अगर आएगा तो मान लीजिए एक्स है और वाई है, ठीक है। एक्स और वाई का जब सम करके दो करते हैं तो मेरा कितना आना चाहिए था, यू आना, ये यू आना चाहिए। यू किसका होता है? यू होता है इक्कीस का, यानी x प्लस वाई का सम कितना आना चाहिए? बयालीस आना चाहिए। तो x के जगह में क्या होगा, y के जगह में क्या होगा? तो आप ऐसा यहाँ पर लीजिए कि सम जो होगा ये बयालीस आएगा। तो देखिए s का सम, s का कितना हो गया? उन्नीस, ऑप्शन से लेके चलना होगा। और ये W लेंगे तो हो गया तेईस। तो देखिए बयालीस आ रहा है कि नहीं, ठीक है। तो आपको यहाँ तो जरूरत ही नहीं पड़ा क्योंकि D और V का कॉम्बिनेशन नहीं पर मिल रहा है, ठीक है। तो ये इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट देखिए, in a certain code language if Raghav plays hockey, ठीक है, ये राघव है, R A G H A V plays hockey, ठीक है, और यहाँ पर क्या दिया गया है? X F J D N I दिया गया है, R Z Z M O दिया गया है, ठीक है, U B G H H S दिया गया है। तो हमको जो है अरुण वर्क्स हार्ड इसका कोड निकालना है। तो इसमें देखिए क्या रिलेशन है। तो यहाँ पर जैसे इसको कैसे करेंगे, आप आपस में ऐसे रिलेशन ढूंढिए या फिर किसी तरह भी वर्ड, इस टाइप का क्वेश्चन है, वर्ड एक वर्ड को एक जगह रखिए, इसका संबंध हो सकता है इससे हो जाए, इसका संबंध इससे हो जाए, इसका संबंध इससे हो जाए, या हो सकता है इसका संबंध जो है इससे हो जाए। तो पहले राघव को ही लेके चलिए, राघव का एक बार संबंध इससे निकालिए और एक बार लास्ट वाले से निकालिए, ठीक है। या तो सीधा सीधा होगा या क्रॉस में होगा, ठीक है। तो बीच वाला जनरली नहीं होगा, इस तरह इस तरह में भी हो सकता है। तो आप राघव को ही लेके चलिए, ठीक है। देखिए आर से जो है अगर इधर लाते हैं, ठीक है, आर से जो है एक्स लाना, तो एक्स कितना होता है 25 नंबर पे, ये कोई जो ऐसा तो नहीं हो रहा है। आर से अगर एक्स जाते हैं तो आर का सात आगे चलेंगे तो मेरा एक्स होगा, ए से छः आगे चलेंगे तो एफ होगा, जी से यहाँ तक तो ठीक है, इसमें सात आगे कर दिए, इसमें जो है कितना आगे कर दिए, ए से पाँच आगे करेंगे तो मेरा छः होगा, सात पाँच, फिर जी से फिर जी सात नंबर पे होता है, जे कितना होता है तीन नंबर, दस नंबर पे होता है, फिर दिन यहाँ देखिए सात इंक्रीज हो गया, यहाँ पाँच इंक्रीज हो गया, सात के पाँच पाँच, ये भी हो सकता है। देखिए यहाँ क्या होगा, सेवन, अठारह सात पच्चीस, यहाँ कितना होता है, प्लस पाँच इंक्रीज कर गया, ए प्लस पाँच छब्बीस, ये कितना हो गया, फिर तीन इंक्रीज कर दिया, फिर उसके बाद क्या करेंगे, देखिए एक इंक्रीज करेंगे, एच के बाद एक इंक्रीज करेंगे तो मेरा कितना आना चाहिए, डी आना है, ये तो कैंसिल, ये तो ऐसा फॉर्म होगा ही नहीं, ये गलत होने लगा, ये जो क्या है ये गलत हो रहा है। अब इधर से लेंगे, एक बार क्रॉस से लेके देखते हैं, यहाँ लिखिए राघव, अब क्रॉस में इसको इसके साथ देखते हैं, यू पी जी, देखिए जी का जी के साथ थोड़ी होगा, एच जेड एस। मान लीजिए आप सीधा सीधा कीजिएगा, ठीक है, तो जी का जी के साथ तो ऐसा थोड़ी है कि कोई भी इफेक्ट नहीं होगा। एक बार हम इसको उल्टा कर लेते हैं, ठीक है, दिख रहा है थोड़ा सा दिख रहा है, देखिए आप जो है आर का जेड के साथ बना सकते हैं, आर का एस के साथ बना सकते हैं, क्योंकि आर, ठीक है, यहाँ पर देखिए, हम्म, अब क्या करना है आपको, ये थोड़ा सा टाइम टेकन लग रहा है, ठीक है। अब क्या कीजिए इसको कि इसको रिवर्स करके लिखिए, वी हो गया, ए हो गया, एच हो गया, जी हो गया, ए हो गया, आर हो गया, ठीक है। अब जो है वी, वी हो गया, अब वी में क्या कीजिए, हम यही यू लाएंगे, तो एक माइनस कीजिए तो यू आएगा, यहाँ भी एक माइनस करेंगे तो एक प्लस करेंगे तो वी आएगा, ठीक है, एक प्लस करेंगे तो वी आएगा, बी, और फिर एक माइनस करेंगे तो जी आएगा, एक प्लस करेंगे तो एच आएगा, एक माइनस करेंगे तो जेड आएगा, एक प्लस करेंगे तो एस आएगा, ठीक है। तो ये क्या हुआ, एक माइनस हो गया, प्लस एक हुआ, एक माइनस हो गया, प्लस एक हुआ, एक माइनस हो गया, प्लस एक हुआ। देखिए ये आ रहा है ना U B G H S. तो पहले इसको आपको क्या करना है, रिवर्स करना है, इधर आएगा, फिर इसी तरह जो है हॉकी का, ठीक है, इसी तरह का क्या हो गया हॉकी का। तो बेसिकली कहने का मतलब क्या है, देखिए इसका संबंध जो है किससे है, इससे है, ठीक है, इसका संबंध इससे है और इसका संबंध जो है, हॉकी का संबंध किससे है, इससे होगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ देखिए हॉकी लिखिए H O H O C K E Y, अब उल्टा करके वाई हो गया, ई हो गया, के हो गया, सी हो गया, एच हो गया। तो एक माइनस कीजिएगा तो यहाँ क्या हो जाएगा, एक्स आएगा, एक माइनस प्लस एक, तो ई पर एक प्लस कर दिए तो एफ हो गया, जे हो गया, अच्छा Y E K C O H, यहाँ ओ भी तो है, एच है, फिर जे हो गया, ठीक है। इसमें फिर से क्या करेंगे, माइनस एक करेंगे तो ये कितना हो गया, प्लस एक करेंगे तो डी हो गया, फिर कितना हो गया, एन हो गया, फिर एक प्लस करेंगे तो आई हो गया। देखिए आ रहा है ना, और इसका संबंध जो है प्लेस का रेजो के साथ है। समझ में आ गया, इसी तरह करना है। तो आपको इसमें जो है कैसे करना होगा, तो यहाँ अरुण, अरुण हो गया, अरुण को जस्ट उल्टा करके एन यू आर ए, ठीक है, और इसमें क्या करेंगे, माइनस एक करेंगे, प्लस एक करेंगे, फिर माइनस एक करेंगे, फिर प्लस एक करेंगे। एन में एक माइनस कर दिए तो कितना होगा, एम होगा, यू में प्लस एक कर दिए तो वी होगा, आर में एक कर दिए तो क्यू होगा, और ए में, ठीक है, ए में अगर प्लस, ये जो है छोटा ए है, ये हो गया B, M B Q B, और लास्ट में होगा एम भी क्यू बी, तो ये भी नहीं हो रहा है, एम भी क्यू बी ये भी हो जा रहा है, ये भी नहीं हो रहा है। इन दोनों में से <coughs> अब जो होता है हार्ड वाला पहले होगा, ठीक है, क्योंकि ये वाला कहाँ होगा, इधर में होगा, ये वाला इधर में होगा, और ये वाला जो है बीच में होगा। तो हार्ड का क्या हो गया, एम भी क्यू बी हो गया, और वर्क्स का डायरेक्टली होगा, इसको उल्टा करके के आर ओ डब्लू, तो एक माइनस करेंगे तो उन्नीस में गया अठारह हो गया, प्लस एक करेंगे तो एल हो गया, माइनस एक करेंगे तो क्यू हो गया, प्लस एक करेंगे तो यहाँ क्या हो गया, पी हो गया, माइनस एक करेंगे तो वी हो गया, R L Q P V, R L Q P V, R L Q P B, R L Q P B. देखिए अब बीच वाला करेंगे तो ये तो नहीं है बीच में, ये भी कैंसिल हो गया। तो मेरा आंसर जो होगा ये क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ठीक है, दो ही से मेरा आंसर मिल गया। और आप तीसरे को भी निकालिएगा हार्ड का, तो हार्ड जो होगा पहले वाला डी आर ए एच, तो एक पहले माइनस करेंगे तो कितना होगा, डी से माइनस एक सी और यहाँ से एस होगा, फिर फिर माइनस करेंगे तो कितना होगा, जेड होगा, और फिर कितना होगा, आई होगा। देखिए यही है। ठीक है, तो ये जो है क्वेश्चंस थोड़ा दिमाग वाला है। अब एक्टर को लिखा गया है क्या, आठ छः सात तीन नौ, ये एमटीएस में पूछा गया क्वेश्चन है, actor A C T O R. ठीक है, ये एक्टर है, एक्टर का जो है पोजीशन वैल्यू उसी तरह एक है, तीन नंबर पे सी है, और फिर कितना है, बीस नंबर पे टी है, पंद्रह नंबर ओ, अट्ठारह नंबर पे कितना है, ये है। हमको लाना क्या है रिजल्ट, जो रिजल्ट लाना है वो हो गया आठ छः सात तीन नौ। ठीक है, कैसे आएगा, एक बार इसका रिवर्स भी लिखिए, अपोजिट सत्ताईस आना चाहिए तो छब्बीस हो गया, फिर यहाँ चौबीस हो गया। ठीक है, अपोजिट लेटर का पोजीशन सत्ताईस आना चाहिए, तो बीस में क्या ऐड करेंगे सत्ताईस आएगा, सात हो गया, पंद्रह में बारह और अट्ठारह में क्या करेंगे, नौ करेंगे। ठीक है, और इससे जो क्रॉसपॉन्डिंग इसका जो लेटर होगा वो इस लेटर का अपोजिट होगा। अब देखिए छः और दो को जब ऐड करते हैं तो आठ हो जाता है। ठीक है, छः और दो क्या हो गया, आठ हो गया, चार दो कितना हो गया, छः हो गया, सात का सात, दो और एक कितना हो गया, तीन हो गया, डिजिट सम और नौ का नौ लिख दिए। ठीक है, ये समझ में आ गया। तो इधर इसी तरह जो है स्प्रेड क्या करेंगे, S P R E A D. ठीक है, तो ये कितना उन्नीस नंबर पे है, ये कितना है सोलह नंबर पे, ये अट्ठारह पे, ये पाँच पे, ये एक पे, एक चार पे। तो इसका जो अपोजिट होगा वो कितना होगा, आठ पे, ग्यारह पे, और ये कितना होगा नौ पे, बाईस पे, छब्बीस पे और तेईस हो गया। ठीक है, तो इसके सम कीजिए, देखिए सम अगर इसका करेंगे डिजिट का तो कैसे होगा, ये आठ का तो आठ हो जाएगा, ठीक है, इसका क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा, इसका तो सिंगल डिजिट है, ये कितना हो गया, चार हो गया, ये कितना हो गया, आठ हो गया, और तीन दो कितना हो गया, पाँच हो गया, ठीक है। तो यानी कितना हो गया, आठ, आठ का आठ लिख दिए, दो का दो हो गया, फिर नौ का नौ हो गया, दो दो डबल डिजिट वाला जो है एक साथ करेंगे, आठ करेंगे, फिर पाँच करेंगे, आठ दो नौ चार आठ पाँच, आठ दो नौ चार आठ पाँच, ठीक है।